नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप कैसे Aadhar card का अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। अगर आप अपॉइंटमेंट बुक करते हैं तो आपको आधार सेंटर पे जाकर लाइन में खड़े होने की जरूरत नहीं पड़ती। डायरेक्ट आप जाएंगे आधार सेंटर पे और आपका काम हो जाएगा। यानी जो भी आप अपडेट करवाना चाहते हैं, जैसे पता, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी या कुछ भी करेक्शन करवाना चाहते हैं तो आप बहुत ही आसानी से करवा सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं अपॉइंटमेंट बुक करने का। तो अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पे लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें और कोई भी क्वेरी रहती है तो कमेंट में ज़रूर पोस्ट करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में या जो भी सिस्टम का आप यूज़ कर रहे हैं तो उसमें आपको लिखना है UIDAI। जैसे आप U A U I D A I लिख कर सर्च करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे UIDAI का फर्स्ट यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट देखने को मिलता है, U I D A I dot G O V dot in. इस पे आपको क्लिक करने हैं। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा पेज आएगा। आप चाहे तो आप लैंग्वेज को यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे, आप देखिए यहाँ पे लैंग्वेज दिया हुआ है हिंदी, आप इसको चेंज भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो मैं यहाँ इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद नीचे की तरफ आएंगे तो अभी आपको सामने एक यहाँ पे पॉपअप देखने को मिलेगा। इसको यहाँ से आपको कट करना होगा। जैसे आप कट करेंगे, अब नीचे की तरफ आप आएंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बुक एन अपॉइंटमेंट, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपको जो भी करेक्शन करवाना है यहाँ पे लिस्ट दिया हुआ है। यानी आप आधार एनरोलमेंट करवाना चाहते हैं, न्यू नेम अपडेट करवाना चाहते हैं, एड्रेस अपडेट करवाना चाहते हैं, मोबाइल नंबर अपडेट करवाना चाहते हैं, email, date of birth, gender, biometric, जो भी करवाना चाहते हैं तो आप यहाँ से अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना सिटी या लोकेशन को सेलेक्ट करना होगा। आप जिस भी स्टेट में रहते हैं उस स्टेट में आपको उस, उस सिटी को देखना है। उस सिटी में कहीं ना कहीं आपको देखने को मिल जाएगा आधार सेंटर। तो मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, मैं रहता हूँ भोपाल में, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल गया भोपाल में नियर आसिमा मॉल और भोपाल में एमपी नगर जोन वन। तो आसिमा मॉल मेरा नज़दीक पड़ता है, दो से तीन किलोमीटर। मैं इस पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है प्रोसीड टू बुक।
जैसे आप प्रोसीड टू बुक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा पेज आएगा जहाँ पे यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, आपको यहाँ पे कैप्चा डालना है और जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ आप कोई सा भी मोबाइल नंबर डाल सकते हैं जो आपके पास हो, क्योंकि उसी नंबर पे ओटीपी आएगा। तो मैं जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा पेज देखने को मिलेगा। यहाँ से आपको जो भी अपडेट करवाना चाहते हैं, देखिए यहाँ पे अपडेटेड यहाँ पे लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे आपका आधार नंबर डालना है, name of, name on Aadhaar number यानी आपका आधार नंबर पे जो नाम है वो डालना है। यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ स्टेट को सेलेक्ट करना है, किस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे सिटी, नीचे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे सिटी डालने हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे आधार सेवा केंद्र, आपको यहाँ पे एस के जो भी यहाँ पे नीचे आएगा वो डाल देना है। फिर नेक्स्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करने हैं। जैसे आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो भी फील्ड है यहाँ पे देख सकते हैं, जो भी जो भी आप अपडेट करवाना चाहते हैं वो पूरे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। अगर आप नेम में करेक्शन करवाना चाहते हैं तो जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका नया नाम यहाँ पे डालना है और प्रमाण पत्र जो भी आप लगा रहे हैं वो यहाँ पे सेलेक्ट करना है और इसके लिए आपको फिफ्टी रुपीज़ देने होंगे। तो आप कोई भी सेलेक्ट करते हैं, एक से ज़्यादा भी सेलेक्ट करते हैं, जैसे name, gender, mobile number, email ID, address, date of birth, तो उसके लिए आपको पचास रुपये ही देना पड़ेगा। चाहे इसमें से आप एक सेलेक्ट यानी एक चेंज करवाएं या पूरे चेंज करवाएं। मगर जैसे आप बायोमेट्रिक सेलेक्ट करते हैं तो बायोमेट्रिक के लिए आपको हंड्रेड रुपीज़ देना पड़ेगा, सौ रुपये लगते हैं। और अगर आप पंद्रह वर्ष तक के बच्चे हैं यानी पंद्रह से नीचे, तो इसके लिए आपको कोई चार्ज नहीं देना है बायोमेट्रिक के लिए। तो देखिए जैसे हम ये सेलेक्ट करते हैं तो देखिए यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ हो गया। यानी कहने का मतलब आप पूरे अगर चेंज करवाना चाहते हैं तो हंड्रेड रुपीज़ लगेगा। इसके अलावा आप इधर जितने भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है date of birth, email ID, address, mobile number और जेंडर या नाम, तो उसके लिए आपको ओनली फिफ्टी रुपीज़ ये पूरे के लिए देना पड़ेगा। और अगर आप सभी को चेंज करवाना चाहते हैं तो हंड्रेड रुपीज़, या सिर्फ आप अपना जो फिंगरप्रिंट है वो अपडेट करवाना चाहते हैं, फोटो अपडेट करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको हंड्रेड रुपीज़ देना पड़ेगा। तो जैसे आप सेलेक्ट करते हैं इसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। नेक्स्ट का ऑप्शन क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आज का डेट और आप जो भी सेलेक्ट किए थे वो यहाँ पे एड्रेस आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा आप कोई भी सा, कोई सा भी टाइम पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको ये जो स्लॉट है वो मिल ही जाएगा। सिंपली आपको इस पे क्लिक कर दीजिए, नाइन ए एम से नाइन फिफ्टी इस पर आप क्लिक करें और यहाँ से आपको कुछ भी सेलेक्ट करने नहीं करना है। आपको देखिए नीचे देखने को मिलेगा नेक्स्ट, देखिए यहाँ पे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देने हैं। जैसे आप नेक्स्ट का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपका जो भी डिटेल्स है और यहाँ से फिर से आपके सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ यहाँ पे इंफॉर्मेशन आएगा, please ensure all the field information are correct, once submitted information can't be edited, do you want to continue. तो यहाँ से आपको ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ओके के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे देखने को मिलेगा please make payment to complete the appointment. तो उसके लिए आपको पहले पेमेंट करना पड़ेगा, तभी जाकर आपका अपॉइंटमेंट बुक होगा। तो ओके के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए और यहाँ से आप देखिए मैंने सेलेक्ट किया था लास्ट का, यानी एडिट करवाने के लिए, यानी अपडेट करवाने के लिए अपना फिंगरप्रिंट, तो इसलिए यहाँ पे सौ रुपये चार्ज लग रहा है। और ऑनलाइन का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ से आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा पे यू और जो भी आप यूज़ करते हैं credit card, debit card, net banking, UPI, इस पे आपको क्लिक करने हैं और मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे मेक पेमेंट का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक न्यू पेज आएगा जहां से आपको यूपीआई सेलेक्ट कर लेने हैं, या आप तो नेट बैंकिंग का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ से यूपीआई सेलेक्ट करने के बाद जो भी आप यूपीआई यूज़ करते हैं, जैसे फ़ोनपे, भीम, पेटीएम, जो भी यूज़ करते हैं, यहाँ से आपको अपना जो यूपीआई आईडी है वो डालना है और वेरीफाई ऑप्शन करके आपको पेमेंट कर देने हैं। तो इस प्रकार जब आप करेंगे तो आपके सामने जो आपका अपॉइंटमेंट है वो बुक हो जाता है। मैंने पहले ही बुक कर लिया है तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ, बुक हो जाता है तो कैसा आपको देखने को मिलता है। अपॉइंटमेंट का ऑप्शन पे क्लिक करूंगा, मैनेज अपॉइंटमेंट का ऑप्शन पे क्लिक करूंगा और करने के बाद आपको यहाँ पे अपना जो भी जिस नंबर से आपने अपॉइंटमेंट बुक किया था वो नंबर यहाँ डालना है और डालने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चर को फिल करके जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करके जो भी आपके नंबर पे ओटीपी आता है उस ओटीपी को यहाँ पे आपको डाल देने हैं। तो अब यहाँ पे सिक्स डिजिट का जो ओटीपी आएगा आपके नंबर पे, उस ओटीपी को यहाँ डाल देंगे और वेरीफाई ओटीपी का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप देख लीजिए यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है बबलू कुमार पंडित और यहाँ पे अपॉइंटमेंट एक्सप्रेस और अपॉइंटमेंट स्टेटस अप्रूव्ड बता रहा है और यहाँ पे पेमेंट इनकम्प्लीटेड, यानी हमने अभी पेमेंट नहीं किया है, इस कारण यहाँ पे इनकम्प्लीटेड तो यहाँ दिखा रहा है। इसके अलावा अगर आप देख सकते हैं कल की डेट में मैंने एक बुक किया था जिसमें आप देख सकते हैं नेम और यहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल रहा और मैंने ये बुक किया था अ, चार बजे शाम को, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर आप इसका पीडीएफ को निकालना चाहते हैं, कोई एक ऑप्शन देखने को मिलेगा फॉर्म करके, जैसे उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका जो पीडीएफ है वो देखने को मिल जाएगा। आप देख सकते हैं अभी पेमेंट नहीं हुआ है इसलिए यहाँ पे दिखाई दे रहा है ऐसा। आप चाहे तो यहाँ से जाकर पेमेंट कर सकते हैं, तो आपका जो अपॉइंटमेंट है बुक हो जाएगा। आप चाहे तो इसका पीडीएफ निकाल कर जा सकते हैं, आप अपने मोबाइल को भी लेकर जा सकते हैं और साथ में जो रिलेटिव उसके डॉक्यूमेंट है जिसके अनुसार आप चेंज करवाना चाहते हैं तो आपका काम हो जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हुई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो पे ज़रूर लाइक करें, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसी वीडियो देखने के लिए, और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।